हलो एवरिवन माई नेम ही चंदन सेंग और इंगलिस ट्रेनर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि गो के साथ जिरंड किस सिचुएशन में लगेगा दोस्तों कई बार आपने सुना होगा आपको सिचुएशन से जहां पर आप किसी एक्टिविटी के आगे गो लगाएंगे और उस एक्टिविटी के आगे आगे गो लगाएंगे कि को आई एंजी में दिखाएंगे क्या है वो सिचुएशन ध्यान से देखिए यहां लिखा है आउट डोर याई स्पोर्ट एक्टिविटीज यानि कि आप किसी एक्टिविटीज के लिए जाते हैं जो आउट डोर है और फिजिकल एक्टिविटीज में ज्यादा होती है एक सिचुएशन यह है अब समझें कौन सी एक्टिविटी है नेक्स्ट है fun in free time आपके पास free time है आप fun के लिए जा रहे है यहने कि आपको sport activity करनी है वो outdoor होनी चाहिए और आप fun के लिए कहीं पर जा रहे है आप free time में enjoy करनी वाले है या एक और है कि verbs not followed by object और जो verb आप बोलेंगे उसके बाद कोई object नहीं होने चीएब मैं ज्यादा बो और स्पोर्ट एक्टिविटी या फ्री टाइम में जो आप करते हैं, हो सकता है कि आप फिशिंग के लिए जा रहे हैं, इनो, फिशिंग, मचली पकडने का काम, या हो सकता है कि आप स्काइडाइविंग के लिए जा रहे हैं, और ऐसे तमाम ऐसे काम है, जहां पर एक स्पोर् उसके बीच में कोई preposition नहीं होगा, कोई to या for आपको नहीं लगाना है, बस यही एक मुद्दा है, जैसे कि यहाँ पर कुछ situation दिये गये हैं, एक list मैंने लिखे, आप चाहे तो आप Google से list निकाल सकते हैं, जैसे कि अगर आप boating के लिए जाते हैं, तो भाई एक free time में आप ज बोलेंगे, तो go to या go for आपको बोलना नहीं सिधा, आप go boating बोलिए, बहुत ही बहतरीन है, और high level पर लोग बिल्कुल यूज़ करते हैं, आप go boating बोलिए, उसके बाद skiing है, या fishing है, तो go fishing बोलिए, skating है, आप go skating बोलिए, अगर shopping है, तो go shopping कहेंगे आप, balling है, ऐसे होता है, एक इतना बड़ा सा ball होता है, और ऐसे करके मारते हैं, और सारे वो जो होते हैं, गिर जाते हैं, उस game को balling कहते हैं, तो आप balling के लिए जाते हैं, तो आप go balling कहिए, camping के लिए जाते हैं, तो आप go camping कहिए, मतला आपको two नहीं लगाना है, आपको four नही के लिए जाते हैं तो go के साथ hunting cycling है तो go cycling skydiving है go skydiving ऐसे बहुत सारे list है guys अब मैं कुछ sentences दिखा रहो friends जैसे यहाँ पर लिखा है कि मैं shopping के लिए जा रहा हूँ तो sentence है कि I am going shopping I am going shopping यही अगर second में होता तो I went shopping हो जाता go का sense बदलता रहेगा यानि कि उसका जो form है go went gone यह होता रहेगा he has gone shopping आपको ऐसे बोलना है friends तो यहाँ पर कोई object नहीं आना चाहिए अब देखते हैं we went camping last month यानि कि we went camping हम पिछले महिने camping के लिए गए camping करने के लिए गए तो सिर्फ आपने go का second form went बोला और यहाँ पर आप camping बूल दीजिए बीच में आप कुछ मतलगाए कि went to camping went for camping इसी से बहतरिन sentence बनकर तयार हो जाएगा के लिए चलते तो let's go fishing कोई go to fishing नहीं है कोई go for fishing नहीं let's go fishing ऐसे गाइज अगला है कि are you going mountain climbing are you going mountain climbing यहनि क्या आप mountain climbing के लिए जा रहे हो कोई to नहीं कोई for नहीं did you go boating last week यहनि कि क्या आप पिछले हपते boating के लिए कहते तो कहने का मतलब है कि या तो आप एक list है out कर लीजी कि ऐसी जगों पर हमें go के साथ ing लगाना है मतलब go बोलना है और यह boating fishing बोलना है बीच में कोई to नहीं या तो list रट लीजे या फिर ऐसे logic समझना होगा कि कोई ऐसी physical activity है outdoor है sport activities है free time में हम उस काम को करते हैं उसके बाद हमें कोई object नहीं लगाना है या तो logic रटना पड़ेगा दोनों में से कुछ एक तो आपको समझ नहीं होगा ताकि आप इसका इस्तमाल कर पाए तो मुझे तो लगते हैं कि आप ऐसे 10-15 रठी लीजे तो काफी अच्छा हो जाएगा आपको आदत से हो जाएगी तो इस वीडियो में मेरा यही मकसद था समझाने का कि लोग बाग बहुत use करते हैं कि let's go shopping आपने सुना भी होगा तो अब आप use करना शुरू कर दीजे दोस्तों तो बस आज के लिए इतना है guys मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मुद्दे के साथ till then take care keep practicing and have fun अगर screen shortly सकते friends. Thank you guys.